नमस्कार, स्वागत है आपका स्पेशल स्टोरी में। मैं हूं आपके साथ वक्ता। केजरीवाल ने घोटाले करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है, क्योंकि दिल्ली में केजरीवाल सरकार भ्रष्टाचार में पूरी तरह से डूब चुकी है और ऐसा कोई विभाग नहीं है जहां भ्रष्टाचार नहीं किया गया हो। शराब और शिक्षा घोटाले के बाद रोज नए घोटाले सामने आ रहे हैं। दिल्ली में पच्चीस हजार गेस्ट टीचर की नियुक्ति में हेराफेरी का मामला सामने आया, जिस पर कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। इस घोटाले में कई शिक्षकों के स्कूल में नाम नहीं है, फिर भी सैलरी बांटी गई। अब इस गोरख धंधे को लेकर उपराज्यपाल वीके सक्सेना ने इंटरनल इंक्वायरी का आदेश दिया है। जांच के लिए उपराज्यपाल सचिवालय ने चीफ सेक्रेटरी को एक लेटर लिखा है। इसमें फर्जी गेस्ट टीचर्स के नाम पर सैलरी गबन करने के मामले की भी जांच की जाएगी। इस लेटर में सरकारी स्कूलों में नियुक्त किए गए गेस्ट टीचर्स की फिजिकल अटेंडेंस और सैलरी निकासी की स्टेटस रिपोर्ट मांगी गई है। ये रिपोर्ट एक महीने के अंदर जमा करने का निर्देश दिया गया है। लेकिन हैरानी की बात है कि पिछले आठ सालों में क्लासरूम घोटाला, आबकारी घोटाला, विज्ञापन घोटाला, बस घोटाला, मार्शल घोटाला, मोहल्ला क्लिनिक घोटाला, सैनिक स्कूल घोटाला जैसे कई घोटाले हुए और अब शिक्षक नियुक्ति घोटाला सामने आ गया है। केजरीवाल सरकार के भ्रष्टाचार की वजह से आज दिल्ली के लोग खुद को ठगा सा महसूस कर रहे हैं। ईमानदारी की कसम खाकर राजनीति में आई आम आदमी पार्टी आज लुटेरों का अड्डा बन चुकी है। पहले बात गेस्ट टीचर्स में हुए घोटाले की कर लेते हैं। दिल्ली में पच्चीस हजार गेस्ट टीचर्स की नियुक्ति प्रक्रिया पर किए गए एक ऑडिट में हेराफेरी का मामला सामने आया। इसमें पाया गया कि दिल्ली के मानसरोवर पार्क के सीनियर सेकेंडरी स्कूल में गेस्ट टीचर्स के नाम पर तीन लोगों को चार लाख इक्कीस हजार रुपए सैलरी दी गई, जबकि इनकी नियुक्ति इस स्कूल में थी ही नहीं। मामले की जांच एंटी करप्शन ब्यूरो यानी एसीबी कर रही है। तो वहीं केजरीवाल के शिक्षा मॉडल की कहानी भी सुन लीजिए। भारतीय जनता पार्टी ने दावा किया कि दिल्ली सरकार का शिक्षा मॉडल अब पतन की ओर है, जिसे अव्वल दर्जे का केजरीवाल बताते रहे हैं। दिल्ली सरकार पर भ्रष्टाचार में लिप्त रहने का भी आरोप लगा है और दावा है कि आपके एक कार्यकर्ता को सैनिक स्कूल के संचालन का ठेका दिया गया। दिल्ली में सशस्त्र बल आर्म्ड फोर्सेस प्रिपेरेटरी स्कूल का उद्घाटन अगस्त में मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने किया था। ये दिल्ली का पहला सैनिक स्कूल है, लेकिन इस स्कूल के खुलने के पीछे की कहानी काफी दिलचस्प है। केजरीवाल सरकार ने अपनी ही आम आदमी पार्टी के नेता श्रीषा राव को कंपनी खुलवाकर ठेका दे दिया। हैरानी की बात है कि अभी कंपनी के खुले हुए दो महीने भी नहीं हुए और कंपनी के पास सैनिक स्कूल के प्रबंधन का कोई अनुभव भी नहीं था। फिर भी दिल्ली के शिक्षा मंत्री manish sisodia की मेहरबानी से सरकारी खजाने को लूटने का ठेका मिल गया।
देखिए केजरीवाल किस तरह से आम जनता के पैसे के साथ खेल कर रहे हैं। इस घोटाले में आरटीआई से पता चला कि 312 कमरे 77 करोड़ चौवन लाख इक्कीस हजार रुपए में और 12,748 कमरे अट्ठाईस सौ बानवे करोड़ रुपए में बनाए गए। लोग केजरीवाल और सिसोदिया से ये सवाल पूछ रहे हैं कि एक कमरे की लागत में 24 लाख रुपए कैसे हो गए? क्या केजरीवाल जी ने कमरे में सोने की टाइल्स लगवाई हैं? तो कुल मिलाकर खोखला है केजरीवाल का शिक्षा मॉडल। दिल्ली के सरकारी स्कूलों में प्रिंसिपल के चौरासी प्रतिशत और टीचर्स के तैंतीस प्रतिशत पद खाली हैं और केजरीवाल इसी शिक्षा मॉडल का पूरे दिन ढिंढोरा पीटते रहते हैं। केजरीवाल राज में भ्रष्टाचार, ये लाइन सुनने और पढ़ने में ही कितना अजीब लगता है जिस किसी को भी केजरीवाल की ईमानदारी और उनकी इमेज पर हद से ज्यादा भरोसा रहा हो। राशन घोटाले की बात सुनकर वो कितना दुखी हुआ होगा, बस अंदाजा लगाया जा सकता है। ये तो माना जा सकता है कि राजनीति में अनुभव नहीं होने के कारण केजरीवाल की सरकार से गलतियां हो सकती हैं, लेकिन ये बात गले के नीचे कैसे उतरेगी कि भ्रष्टाचार रोकने में भी केजरीवाल और उनकी टीम के पास कोई अनुभव नहीं है। बात बात पर इनकम टैक्स बैकग्राउंड की दुहाई देने वाले केजरीवाल से आखिर इतनी बड़ी चूक कैसे हो गई, समझना काफी मुश्किल हो रहा है। और एक घोटाला हुआ हो तो समझ आए भी कि चलो गलती से हो गया होगा, हर कदम पर घोटालों की लाइन लगी हुई है। ये गलती नहीं, केजरीवाल सरकार के भ्रष्ट मंत्रियों की ऐश है जिसे छुपाया नहीं जा सकता। टीचर घोटाले के बाद शराब घोटाला इतना बड़ा हुआ कि उसके स्टिंग ऑपरेशन भी सामने आ गए। केजरीवाल बेनकाब हो चुके हैं, फिर भी बीजेपी पर आरोप लगाने से नहीं चूकते। शराब घोटाले में पर्दाफाश होने के बाद बसों का घोटाला सामने आया, जिसमें 1000 डीटीसी बसों की खरीद फरोख्त में गड़बड़ी मिली थी। डीटीसी बस घोटाला, शराब घोटाला और टॉयलेट घोटाले का इल्जाम तो है ही, अब नए सामने आए जल घोटाले को लेकर आप निशाने पर है। भाजपा सांसद प्रवेश साहिब सिंह ने ट्वीट करते हुए लिखा कि डीटीसी बस घोटाला, क्लासरूम घोटाला, शराब घोटाला, वक्फ बोर्ड घोटाला और अब जल बोर्ड में एक और नया घोटाला, और कितना पैसा हड़पोगे केजरीवाल। दिल्ली के उपराज्यपाल ने मुख्य सचिव दिल्ली को डीजेबी के अधिकारियों और अन्य लोगों के खिलाफ इसी मामले में 20 करोड़ के कथित गबन के लिए एफआईआर दर्ज करने का आदेश दिया है। ऐसे कई घोटाले हैं जिसकी लिस्ट हमने आपको बताई और एक भी छोटा घोटाला नहीं है। केजरीवाल पर बीजेपी सरकार तो हमलावर है ही, लेकिन ये शर्म की बात तब हो जाती है जब आपके गुरु आपको भ्रष्ट कहने लगे। अन्ना हजारे ने भी फिलहाल केजरीवाल को भ्रष्ट बता दिया तो लगा वो गुस्से में कह रहे होंगे या फिर उनकी उम्र हो चली। खुद पर भगौड़ा होने का इल्जाम लगने पर अपनी उनचास दिन की सरकार के लिए माफी मांगने वाले केजरीवाल की ये मुहिम यहीं खत्म नहीं होने वाली। मानहानि करने वालों से माफी मांग रहे केजरीवाल से एक माफी तो हर घोटाले में बनती है कि केजरीवाल सामने आए और अपने किए की माफी जनता से मांगे, लेकिन केजरीवाल तो ठोक बजाकर कह रहे हैं कि उनकी सरकार में कोई घोटाला हुआ ही नहीं है। यहां तक कि स्टाम्प ड्यूटी चोर करने का आरोप भी केजरीवाल पर लगा हुआ है। मुख्यमंत्री स्टाम्प ड्यूटी चोरी के आरोप को आम आदमी पार्टी ने सिरे से खारिज कर दिया है। पार्टी सूत्रों ने बताया कि ये तीनों प्लॉट उनकी पैतृक संपत्ति हैं। तीनों संपत्तियों को सर्किल रेट के हिसाब से ही बेचा गया है। सर्किल रेट के हिसाब से जितनी की स्टैम्प ड्यूटी बनती है उतनी रकम जमा कराई गई है। ऐसे में किसी भी तरह की गड़बड़ी का सवाल ही नहीं बनता। इसके बाद भी अगर एलजी को लगता है कि गलत हुआ है, वो जांच कराना चाहते हैं, तो वो सीबीआई, ईडी या फिर जिस भी जांच एजेंसी से जांच कराना चाहें करा लें, लेकिन दावे के साथ कहते हैं कि कुछ हुआ ही नहीं। अगर केजरीवाल दावे के साथ कहते हैं कि दोषी बख्शे नहीं जाएंगे, इसका मतलब कि जो कुछ हुआ वो उनके अधीन हुआ है। मतलब वो चाहते तो भ्रष्टाचार रुक सकता था। भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ने वाले को इतना तो पता ही होता है कि कहां-कहां लूप होल हैं और वो चाहे तो वहां चेक पॉइंट बना सकता है। लेकिन केजरीवाल सरकार ने ऐसा क्यों नहीं किया, ये आप खुद अच्छी तरह से समझ सकते हैं। स्पेशल रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। बने रहिए Capital TV के साथ। नमस्कार।